बाइक के स्टंट से चोरी तक, एक्सलरेटर वाले हाथों में पिस्तौल का ट्रिगर, देखते ही देखते शरारतें तब्दील हुई गुंडागर्दी में। bikers गैंग का राजधानी की सड़कों पर आतंक, इनके गैंग वॉर का आतंक भुगतना पड़ रहा है आम जनता को।
नमस्कार, सिटी पोस्ट की इस विशेष पेशकश में आपका स्वागत है। जो आपने अब तक देखा उससे ये पता चलता है कि अक्सर हाँ लोगों की ये नियत रही है कि कैमरे के सामने आकर के अपनी सीरत और शकल को बदलते रहते हैं, लेकिन दरअसल ये धूम जो 2000 के लमसम में फिल्म आई थी उस वक्त इसका युवाओं में क्रेज काफ़ी ज़्यादा तेज था, लेकिन असल ज़िंदगी में असल हकीकत में ऐसा कुछ नहीं होता है। लेकिन इस वाक्या को पिछले एक महीने में पटना के कुछ मंचलों ने पटना की सड़कों पे सच कर दिखाया है। वो सच इसलिए कर दिखाया है क्योंकि जो bikers की जो गैंग है इतने सारे, आप अब हमारे स्क्रीन के ऊपर डाटा देखिए जिसमें तमाम bikers गैंग्स का नाम आ रहा है, जो कि पटना के विभिन्न बोरिंग रोड, कंकड़बाग, हनुमान नगर से लेकर के फुलवारी, खगौल, सारे जगह पे वो लोग प्रसिद्ध हैं और वो उनका वर्चस्व है। अब सवाल ये उठता है कि ये बाइकर गैंग्स कौन है और ये बाइकर गैंग्स का क्या उद्देश्य है, क्या मकसद है। और उससे भी चौंकाने वाला सच ये है कि आज से 2-3 साल पहले बाइकर गैंग्स 2 या 3 हुआ करते थे जिनके नाम जो थे वो प्रचलन में थे, लेकिन अब दर्जनों बाइकर गैंग्स हमारे सामने आ चुके हैं। तो आपको बताते चलें कि इन सभी बाइकर गैंग्स के जो लोग हैं उसमें नौयुवा संलिप्त हैं जिनकी उम्र 18 साल से लेकर के 23-24 साल तक की है, जो कि इलेवेंथ ट्वेल्थ से लेकर के ग्रेजुएशन तक के छात्र हैं। अब सवाल ये भी उठता है कि ये बाइकर गैंग्स पटना की सड़कों पे सरेआम उत्पात मचाते हैं। बोर्डिंग रोड हो गया, हनुमान नगर, कंकड़बाग, खगौल, दानापुर, अनीसाबाद, तमाम ऐसे जगहों पे उत्पात मचाते हैं। इसके बाद इनके मन में सबसे पहले इस वहम को हटा दिया जाता है कि पुलिस नाम की भी कोई चीज है, तभी तो ये लोग चेन हो गया, चोरी हो गया, लड़ाई झगड़ा, मारपीट, ये तमाम ऐसे वारदातों को वो अंजाम देते हैं। उसके बाद धीरे-धीरे ये लोग और सक्रिय होते जाते हैं और सभी बाइकर गैंग्स के जो प्रमुख हैं वो अपने साथ युवाओं को जोड़ते हैं वर्चस्व को बनाने के लिए, और वर्चस्व बनाने की मद की माया में इतने चूर हो जाते हैं कि फिर ये लोग उसी पॉलिटिशियन के साथ जुड़ करके उनके पीछे पीछे झंडा लेकर के चल देते हैं। रोड शो हुआ, रैली हुआ, तमाम जगहों पे ये लोग नजर आते हैं उनके साथ। अब पॉलिटिशियन तो इनका इस्तेमाल कर ही रहे हैं अपने निजी फायदा के लिए, लेकिन अब ध्यान देने की बात यह है कि ये जो बाइकर गैंग्स के लड़के हैं, जो नौयुवा हैं, इनका क्या भविष्य है जब ये आकर के इनमें जुड़ते हैं तो। उसके बाद सबसे बड़ा सवाल यह भी है कि आप ये लड़के नहीं समझ पाते हैं कि राजनीतिक पार्टियां आपका इस्तेमाल करके आपको दूध में पड़ी मक्खी की तरह उठाकर फेंक देंगे। जब आपको इनकी जरूरत पड़ेगी तो ये आपको पहचानने से भी इनकार कर देंगे। आप जिनके लिए झंडा उठा करके जिनके पीछे पीछे चलते हो, वक्त आने पे वो आपको नहीं पहचानेंगे। वो आपको जब आप पुलिस के हत्थे चढ़ोगे तो आपको छुड़ाने और बचाने भी नहीं आएंगे। फिर ये किस तरह की नाम और किस तरह की वर्चस्व को कायम करना है जहां पे आपका भविष्य, आपका उज्जवल भविष्य अंधकार की ओर जा रहा है, अंधकार में दिशा का वो निर्माण कर रहा है। हमें सोचने और समझने की जरूरत है। और बिहार के सड़कों पे जिस तरह से बाइकर गैंग्स का प्रचलन बढ़ा है, उसे साफ-साफ यही पता चलता है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रशासन की नाकामियों का असर है कि दो तीन साल पहले दो तीन लोग हुआ करते थे और आज दर्जनों लोग पटना की सड़कों पे आकर के उत्पात मचा रहे हैं। तो हमें और आपको समझने की और सचेतने की जरूरत है कि आखिर हम ये कैसा और किस तरह के समाज का निर्माण कर रहे हैं। और युवाओं को भी सोचने की समझ है, युवाओं को भी समझने की जरूरत है कि अभी आपकी उम्र एक ऊर्जावान उम्र है, ऊर्जावान आयु है और इस आयु में आपको अपने करियर गोल के प्रति अग्रसर होना चाहिए, अपने एम्बिशन के प्रति आपको उसके नजदीक जाना चाहिए। लेकिन इस तरह के रवैये को अपनाना आपके लिए, आने वाले आपके भविष्य के लिए बहुत ही हानिकारक एवं खतरनाक है। अगर आपको हमारा ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अभी तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। धन्यवाद।